दोस्तों नमस्कार आज हम लोग बात कर रहे हैं डी एचे के बारे में ये डी एचे न्यूटी चार्ज कम हम लोगों का आर्सीयम में एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसका के कोई जवाब नहीं है ये इतना जबर्जस्त प्रोडक्ट है कि इसकी जरूरत हमारे लाइफ में प्रति दिन पढ़ती है तो हम जो बता रहे थे कि जदी आपको डी एचे जदी आपको अपने सहीर में ठीक से रखना है तो आपको प्रती दिन थोड़ा बहुत अखरोट खाने का जरूरत है सुखा मेवा खाने का जरूरत है मूंग फली खाने का जरूरत है सुरुज मुखी का जो है फल वगड़ा रिसोज मुखी का तेल है वो जरूरत पड़ेगा सुवाबीन का जरूरत पड़ता है सरसो का जरूरत पड़ता है इस प्राउट की जरूरत पड़ती है और जो है कॉली फ्लावर यानि फून को भी जो हम लोग खाते हैं उसमें भी थोड़ा मिलता है हरी सबजियों में मिलता है ब्राकोली में मिलता है सलजम में मिलता है हरी पत्तिदार सबजियों में मिलता है इस्ट्रॉबेरी इत्यादी में मिलता है लेकिन हम लोग अपने लाइफ में जेनरली ये सब चीज कम खाते हैं नतीजा यह होता है कि इसकी हमेशा कमी होती है पूरे वर्ल्ड में जब सर्वे किया गया तो सर्वे करने के बाद ये पाया गया कि 98% लोगों में इसकी सक्त कमी है बहुत ज़्यादा कमी है 98 मतलब 100 में दो लोग होते हैं जो इसकी सायद भरपूर मातरा लेते हों लेकिन 98% इसके बारे में ना जानते हैं और जदी जो लोग कुछ जानते हैं तो वो इसको बहुत बहुत जादा महांगे दाम में बेशते हैं और लोग जो है कि इसको बड़ी मुश्किल से खा पाते है प्रणिख को कोई दूर मेगा करने वाली कंपणी इसको जो हम लोगों को प्रोभाइट किया इसकी वजह से फाइदे क्या है यह जानने की ज़रूरत है तो फाइदा इतना है कि आप जो है कि दंग रह जाएंगे इसमें हमने बताया कि यह सूजन को कम करता है यानि ज़दी सूजन कम करता है तो जो आखों में सूजन होती है जोडों में सूजन होती है या सरीर में सूजन होता है Any type of inflammation can be controlled and diminished by the omega 3 यानि आपके सरीर में कहीं पर भी कोई सुजन वाली बात होती है inflammation वाली जदी बात होती है तो ये उसमें आराम करता है ये आपके heart के लिए अम्रित है क्योंकि heart के muscles को ये मजबूत करता है heart में जो blood का supply होता है जदि heart के blood supply में जदि clot हो जाए तो heart attack हो जाता है यानि इसको जदि कोई खाता है तो उसको heart attack की संभावना काफी कम है एक बात और है इतनी अच्छी अच्छी बाते हैं तो इसको दवा समझने का भूल ना करें यह supplement है supplement का मतलब हमारे दैनिक आहार में होना चाहिए था लेकिन होता नहीं है नतीजा यह है कि ना हम बदाम खाते हैं ना खरोट खाते हैं ना चना खाते हैं ना भीजा हुआ कुछ खाते हैं तो हमको मिले कहां से तो यह जो है आज भेज ओमेगा मसली खाने की जरूरत नहीं है मसली वाला ओमेगा नहीं चाहिए आपको यह भेज ओमेगा इसकी वज़े से ब्रेन का बहुत बढ़िया काम होता है ब्रेन का काम का मतलब क्या है कि हमारे सोचने की सक्ति को ये बढ़ाता है हमारे ब्रेन के एफिसेंसी को बढ़ाता है यादस्त लखने की सक्ति को बढ़ाता है हम में से बहुत से लोग हैं यदि उमर होने लगता है तो उन्हें भूलने की बिमारी हो जाती है छोटी छोटी बातों पर लोग चिड़ेने लगते हैं सब्रेन का function धीरे-दीरे कमजोड होने लगता है यादस्त की समझ कमजोडी होने लगती है तो जदी कोई आदमी इसका 7 करे तो उसको यादस्त की यह डिमेंसिया हम लोगोगों को कम कर दिया यह जो है कि कई करा में काम आता है आज रही किसको कण नहीं चाहता है कि हमाने लंबा हो आज इसका वेज़े कोई घ्रवाNew इसका कोई तीक सील यानि हेर के लिए फाइदा है यह हमारी जोItaly होती है जिसमें ज़ो फैट जम जाता है उसको फैट को यह व्हाटाता है यानि कि ब्लड को आने जाने में सुविधा बनाता है आप सोचो दोस्तों घी जो है normal temperature में जम जाता है यानि fat होता है आज जो लोग घीव अगरा खाते हैं या जिनका triglyceride बढ़ जाता है लिपीर टेस्ट करो तो cholesterol triglyceride बढ़ा हुआ है तो इसकी वज़ा से हमारे सरीर का triglyceride का level control होता है यानि कि ये सोचिए triglyceride की दवा काफी महांगी होती है लेकिन ये हमारे सरीर में triglyceride के मातरा को भी maintain करता है यानि कि blood flow को हावा गमन में blood में जदी जमने न दे हमारे रास्ते में जदी fat जमने न दे तो कितना अच्छा है आज महिलाओं में या लोगों में एडी में दर्द होता है है तो सरीर में calcium के मातरा को जो परिवर्टन होता है त कमर के दर्द में फायदे मंद है इस पॉंडिलाइटीज के केस में जो है कि हम लोगका उसमें जदी cervical spendylitis अनि गरगन का हो कमर का spondylitis उसमें भी फायदे मंद है तो शरीर में और देखे सब मोटापा मोटापा आदमी के लिए अभी साप है लेकिन इसका जदी आप सेवन कर इस में मोटापा भी control होता है शो यह फैट को गलाने का ताकत रखता है और जोकाइब से हुआ सफनपाइबग्जार करता है उसको भी बेवजा का कड़ा पनाने नहीं देता है और महिलाओं में पिरियेड टकलीप होती है महिने कितलीप होते है दर्द ज्यादा होता है uterus का function problem करता है उसको भी रेगुलराइज करता है और osteoporosis हड्यों में मजबूत्ती लाता है तो एक product जो है हम जोदी अपना जेनिक जीवन में थोड़ा सा ठीक कर लें यारी omega जोदी खा लें omega ठीक से खा लें तो हमारे सरीर में इतने तरह के ज़र के फायदे होने लगते हैं यह तीन तरह का EPA डीएचे और एले के तरह से हम लोग को होता है थोड़ा कटिन चीज़े थोड़ा सा बताने के चेश्टा करें जदी हम वो सब चीज़े जो हम बताए तो जदी आप डेली जदी अखरोट खाईए बदा जड़ा करें हो तब जाकरकेに आप यह बहुत बड़ा भड़ा खड़ा कर सकते हैं इसकी जानकारी लेने के बाड़ तो दोस्तों जहार से हम इस पर ऐसक हए